Hello everyone, this is Abhishek Rai and welcome you all to your favourite YouTube channel Rai Educational. Rai Educational channel पे आप सभी भाई बंधुओं का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, इसके पहले वीडियो मैंने अपलोड की है, उसमें मैंने बताया था कि मैं अलग वीडियो एक बनाऊंगा इस भर्ती प्रक्रिया उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती पे। इस मामले को मैं थोड़ी गंभीरता से लेना चाहता हूँ, इसको अच्छे से डिटेलिंग करना चाहता हूँ। इसको मैं ऐसे ही बस एक दो मिनट करके और ऐसे नहीं अपलोड कर देना चाहता हूँ वीडियो। तो उस वीडियो में मैंने बहुत ख़ास खबर बताई आप लोगों को, जो आप लोगों को एक भारतीय नागरिक होने के लिए जानना ज़रूरी है। चलिए बहरहाल इस अपने न्यूज़ अपडेट पे अब आते हैं वापस लौटकर। और उनहत्तर हज़ार भर्ती पर ग्रहण लगने की तैयारी जो उस पेपर के थ्रू जानकारी मिली है, अभी मेरे द्वारा कोई ऐसी पुष्टि नहीं, ना लीगल टीम द्वारा ऐसी कोई पुष्टि है। दूसरा है एलटी ग्रेड भर्ती का आज मांगा जाएगा परिणाम और यूपीपीएससी जो आयोग है उसका घेराव किया जाएगा, वहाँ पर सारी चीज़ें होंगी। तो चलिए वीडियो में देखते हैं क्या है खास इस वीडियो में आपके लिए। तो मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर ज़रूर करिएगा वीडियो को। सबसे इम्पोर्टेंट सबसे इम्पोर्टेंट अपडेट हमारी है उनहत्तर हज़ार शिक्षकों की भर्ती को लेकर, जिसको मैं हमेशा देता हूँ, इस पर हम लोग फोकस करते हैं हमेशा। तो इस पर कहा जा रहा है कि इस पर लग सकता है ग्रहण, तो इसको थोड़ी सी डिटेलिंग करते हैं, देखते हैं क्या है इसमें इम्पोर्टेंट है। तो ये प्रयागराज से है ये न्यूज़ अपडेट, और इसमें है कि रिकॉर्ड समय में उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती पूरी करने पर पानी फिर गया है। इस भर्ती की नियुक्तियों पर लोकसभा चुनाव की आचार संहिता का ग्रहण लगना तय है। इनके द्वारा ये अभी आशंका जताई जा रही है। और ये ऐसा क्यों कह रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे अभी भी हाई कोर्ट में सुनवाई चल रही है। बेसिक शिक्षा परिषद के प्राथमिक स्कूलों में उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का शासनादेश एक दिसंबर को जारी हुआ था। छः दिसंबर को ऑनलाइन आवेदन लेकर छः जनवरी को लिखित परीक्षा मंडल मुख्यालय पर कराई गई। परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय ने परीक्षा की उत्तर कुंजी जारी करके आपत्तियां ली, लेकिन संशोधित उत्तर कुंजी और परीक्षा परिणाम अब तक जारी नहीं हो सका है, जिसको लेके कहा जा रहा है, कयास लगाया यही जा रहा है कि हो सकता है कि इसमें, और यही वजह है कि जो आपका सात जनवरी को इनका जो कट ऑफ डिक्लेयर हुआ था सरकार के द्वारा, उसी को लेकर सारी जो मशक्क़त करनी पड़ी है सरकार को, कोर्ट को, अभ्यर्थियों को, लीगल टीम को, पूरे प्रदेश को, पूरे प्रदेश के जो भावी अभ्यर्थी हैं जिन्होंने कट ऑफ क्लियर किया उनको इसलिए परेशानियां देखनी पड़ रही हैं। और इसके लिए शासन ने भर्ती के लिए कट ऑफ अंक जारी किए थे। इसमें सामान्य को पैंसठ व आरक्षित वर्ग को अभ्यर्थियों के लिए साठ प्रतिशत अंक पाना अनिवार्य किया गया है।
अभ्यर्थियों के एक वर्ग ने इसे हाईकोर्ट में चैलेंज किया था, जो आप जानते हैं कौन सा वर्ग है ये, और इसकी पूरी सुनवाई चली रही है। करीब एक माह से इस मामले की सुनवाई चल रही है, जो अपने आप में बहुत ही लंबा प्रोसेस है किसी एक भर्ती का, हाँ, कोर्ट में, और वह अब तक पूरी भी नहीं हो सकी है। वहीं इलाहाबाद हाई कोर्ट ने भी इसी मामले में मार्च तक परिणाम जारी करने पर स्थगनादेश जारी कर दिया है, जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। अगर आपकी लखनऊ खंडपीठ का अगर रिज़ल्ट 18 तारीख को इस पर शासनादेश जो न्यायालय द्वारा जस्टिस चौहान जी द्वारा ये अगर निकाल दिया जाता है कि सारी चीज़ें हैं वो अपना सारा भर्ती प्रक्रिया कराइए, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। 18 तारीख के बाद ये तो हाई कोर्ट का जो इलाहाबाद हाई कोर्ट का सारा डिपेंडेंट है आप लखनऊ खंडपीठ पे, जो वहाँ पे रिज़ल्ट आएगा वहीं उस पर हावी हो जाएगा और वहीं उसके बाद तुरंत उसको लागू कर दिया जाएगा। तो ये मार्च तक स्थानादेश जो दिया गया था वो डिपेंडेंट है आपके लखनऊ खंडपीठ पर। शासन की तैयारी थी कि लखनऊ खंडपीठ का आदेश आने के बाद इस स्थगनादेश को चुनौती दी जाएगी, लेकिन लंबी सुनवाई जो खींचने से नियुक्तियाँ अब हो पाने में उम्मीद नहीं है। तो हो पाने की उम्मीद नहीं है का कोई मतलब नहीं है यहाँ पे। आपकी चुनाव प्रक्रिया से पहले नहीं हो पाने की उम्मीद ये कहा जा सकता है। नहीं हो पाने की उम्मीद इस समय, ऐसा तो ये शब्द प्रयोग नहीं करना चाहिए। चुनाव से पहले नहीं हो पाएगा ये कहना चाहिए, चुनाव के बाद तो होगा, ये भर्ती प्रक्रिया थोड़ी ना रुक जाएगी। और अभ्यर्थी कहते हैं कि कोर्ट में भर्ती रोकने के लिए ही सुनवाई पूरी नहीं हो रही है। तो ये अब सारी चीज़ें डिपेंडेंट है सरकार के ऊपर, वो क्या करती है क्या नहीं करती है। बाकी अट्ठारह तारीख को सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि आगे क्या होगा। <clears throat> आपका चुनाव से पहले सारी प्रक्रिया पूर्ण करती है सरकार या चुनाव के बाद। तो अभी इसमें जो ग्रहण वहण वाला कार्यक्रम है, इतना बस समझिए, डिमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। बस इसमें देखिए भर्ती प्रक्रिया का क्या है, तुरंत हो जाता तो आप लोगों के लिए बहुत अच्छी बात है, एक महीने दो महीने बाद होगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है। बस वही है कि सरकार के ऊपर प्रेशर बहुत ज़्यादा है और अभी जो ये हाल हुआ है उससे सरकार बहुत ज़्यादा गिरी है। और आप अभ्यर्थियों को अगर नौकरियां नहीं देती है तो उसको पता है कि लोकसभा चुनाव में उनके साथ क्या होने वाला है। तो सारा प्रेशर इसमें सरकार के ऊपर है। तो आप लोग अगर शिक्षित हैं, शिक्षित वर्ग से हैं, तो एकदम काम रहिए, पॉजिटिव रहिए। नियुक्ति होगी, आज नहीं तो कल होगी, एक दो महीने बाद होगी, लेकिन होगी। ये जो ग्रहण वाला कार्यक्रम है कि नहीं होगी, ये तो पूरा मैं सीरियस इसको नकारता हूँ कि नहीं होने वाला कोई सवाल ही नहीं उठता है। लेट होने का कह सकता था कि चुनाव के बाद होगा तो वो सही है, और यहाँ पे नहीं होगी तो इसका कोई अर्थ नहीं है, ठीक है। तो और चलते हैं एल टी ग्रेड के जो आपका प्रकरण है रिजल्ट के ऊपर, उस पर बातचीत कर लेते हैं।
तो ये आपका एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती का आज मांगेंगे परिणाम। वैसे मौसम तो बहुत ज़्यादा ख़राब है प्रयागराज में, बारिश हो रही है लगातार सुबह से और मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब वेदर है इसमें। तो इसमें है कि एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती परिणाम जारी करने का वादा कर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी यूपीपीएससी की दगाबाजी अभ्यर्थियों को रास नहीं आ रही है। यूपीपीएससी की ओर से दी गई समय सीमा पर भी रिजल्ट जारी नहीं हो सका। ऐसे में अभ्यर्थियों का हुजूम यानी कि पूरे अभ्यर्थी एक साथ मिलकर शुक्रवार को यूपीएससी पर एकत्र होगा और गुरुवार को इस इसकी तैयारी कर एकजुटता का आह्वान किया गया। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड प्रतियोगी मोर्चा की ओर से अब तक छः बार एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती परिणाम के संबंध में यूपीपीएससी पर प्रदर्शन किया जा चुका है। सभी मर्तबा मिले आश्वासन पर परीक्षा संस्था खरी नहीं उतर सकी है। ये तो पुराना है ही, संस्था के ऊपर ये प्रेशर होता है, लेकिन संस्था को बता देना चाहिए कि ये टाइम गैप है, काफ़ी लंबा खींच रहा है एलटी ग्रेड का रिज़ल्ट। तो संस्था को सबसे पहले इसको पूरा रिज़ल्ट कंप्लीट करना चाहिए। आगे है कि इसमें आठ फरवरी आठ फरवरी को परिणाम जारी करने का, ये परिणाम जारी करने का आठ फरवरी को वादा किया था और ये अभी भी पूरा नहीं हुआ है। तो अभ्यर्थियों के संगठन ने अब उनके अंदर उबाल है कि क्यों नहीं अपने वादे पर खरी उतर रही है आयोग। शुक्रवार को इसके खिलाफ यूपीएससी पे घेराव करने का पूरा कार्यक्रम है इनका। लेकिन जो मौसम का हाल है वो अपने ऊपर ही है, इसके आगे किसी का नहीं चलेगा। देखते हैं क्या होता है। हालाँकि आयोग को इस पर ध्यान देना चाहिए। भर्तियों को शिक्षा विभाग में सबसे ज़्यादा परेशानियाँ हैं, ये मैं मानता हूँ, बहुत ज़्यादा परेशानियाँ हैं। और किसी विभाग से अगर कंपेयर करेंगे तो शिक्षा विभाग में बहुत ज़्यादा परेशानियाँ हैं। लेकिन हम इससे नकार नहीं सकते कि यही शिक्षा विभाग ही नए आयाम प्रदर्शित करती है, नए दिशा की ओर अग्रसर करती है समाज को, समाज के विद्यार्थी वर्ग को। तो इनको थोड़ी सी वरीयता देनी चाहिए हर रिज़ल्ट के कंपैरिजन में, जितना मुझे ज्ञान है, जितना मेरा मानना है कि वरीयता देनी चाहिए शिक्षा और शिक्षकों को, रिज़ल्ट को। तो ये अपडेट थी आप लोगों के लिए और परेशान बिल्कुल मत होइए, जो होगा अब सरकार चाहती है कि इस पर ध्यान दिया जाए तो वो आपके प्रकरण में आपके पक्ष में आएगा ही आएगा। तो बने रहिए हमारे साथ और जो भी अपडेट होगी आपको मैं टाइम टू टाइम देता रहूँगा ऑथेंटिकेटेड सोर्सेज के थ्रू। तो मोटिवेटेड रहिए और थोड़ा सा वेट कर लिए, पेशेंस रखिए मित्रों, जो होगा पॉजिटिव होगा, इतना याद रखिएगा। मेहनत आपकी बेकार कभी नहीं जाएगी। जो लोग कमेंट करते हैं कि बेकार गई है मेहनत, मित्र मेहनत बेकार जाने का कोई सेंस ही नहीं उठता है, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियोस में। परेशान बिल्कुल नहीं, मेहनत किया तो उसका रिजल्ट कभी ना कभी लेट ही आता है, याद रखिएगा, लेट आए या जल्दी आए लेकिन आएगा ज़रूर, इतना पता है, ना आने का सवाल ही नहीं उठता है, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियोस में, तब तक के लिए stay tuned on Rai Educational. Maximum से मैक्सिमम शेयर कर दीजिएगा। Stay blessed and stay motivated. God bless you all. Thank you so much.